जब छोटे बच्चों में सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा इस दवा का उपयोग करने के लिए बच्चों में दिया जाता है। इस दवा का डोज क्या होता है, ये ड्रॉप कैसे पिलाना होता है, जब बच्चा छोटा होता है तब उसे कितना ड्रॉप देना होता है, कितने महीने से लेके कितना ड्रॉप देना होता है और ये दवा का काम क्या होता है, ये दवा छोटे बच्चों में क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। इस दवा का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये दवा देना कैसे होता है, कितने एज से कितना एज तक दिया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे।
जैसे
जैसे कि जब बच्चों में, छोटे बच्चों में सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या हो जाता है या फिर किसी कारणवश बच्चे को एलर्जी हो जाता है, उसे बहुत ज़्यादा खांसी आता है, खांसी आता है तो आपने देखा होगा छोटे बच्चों में उनको ऑटोमेटिक फीवर की समस्या आ जाता है, बच्चों के जो नाक होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तब इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप छोटे बच्चों में पिलाने के लिए दिया जाता है।
जैसे कि जब बच्चे छोटे होते हैं तब उन्हें सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या काफ़ी ज़्यादा रहता है। जैसे कि हम बच्चे को कहीं लेकर के सर्दी के मौसम में या फिर कहीं लेके बाहर निकलते हैं घर से बाहर, या फिर हम पंखे के नीचे बच्चे को लेके बैठ जाते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, बच्चे का जो स्किन होता है वो सॉफ्ट होता है, तो उसकी वजह से भी बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या हो जाता है। या फिर किसी अदर कारण से बच्चे को एलर्जी की समस्या हो जाता है, उससे भी वो बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या हो जाता है। और आपने देखा होगा बच्चे को खांसी भी आने लगता है छोटे बच्चों में, तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये ड्रॉप करता है। ये ड्रॉप डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये ड्रॉप क्या काम करता है, जैसे कि अगर बच्चे को खांसी की समस्या आता है तो उस खांसी की समस्या को ठीक करता है। और जाहिर सी बात है, यदि बच्चे को बुखार आ गया छोटे बच्चों में तो उनको खांसी की भी समस्या होने लगती है। उनके जो एक तरीके से बॉडी है ना, वो एक तरीके से बहुत सॉफ्ट, बहुत कमज़ोर रहती है छोटे बच्चों में, आपको पता है। तो उसकी वजह से उन्हें बुखार एक दिन से दो दिन के बीच में कंटिन्यू आता रहता है। तो हम एक प्रकार से कह सकते हैं छोटे बच्चों में जब सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की समस्या रहता है तो उस समस्या को ये ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के भी द्वारा ये काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये कम्बिनेशन ड्रॉप होता है जो छोटे बच्चों में इसका उपयोग करने के लिए एडवाइस किया जाता है डॉक्टर के द्वारा।
चलिए अब हम आपको इस दवा के कंपोजिशन के बारे में बताते हैं। इस दवा में क्या क्या सॉल्ट पाया जाता है।
जैसे कि
जो इसमें हमारा पहला कंपोजिशन होता है पैरासीटामॉल और दूसरा होता है Phenylephrine Hydrochloride होता है और जो अगला हमारा साल्ट होता है Chlorpheniramine Maleate होता है।
है है
चलिए अब हम आपको बताते हैं इस दवा का डोज छोटे बच्चों में कैसे निर्धारित करके दिया जाता है। जैसे कि अगर बच्चा छः महीने का होता है तो जो बच्चे का वेट होता है वो छः से सात किलो होता है, तब बच्चे को इस दवा का डोज पॉइंट सेवन या पॉइंट एट ड्रॉप दिया जाता है। जैसे कि पॉइंट सेवन एम एल या पॉइंट एट एम एल दिया जाता है,
यानी बच्चे को एक एम एल आपको नहीं देना है।
और जैसे कि अगर बच्चा दस किलो का है तब आप उसे एक एम एल दे सकते हैं। जैसे कि जो दवा का डोज होता है ये बच्चे की कंडीशन और उसके एज और उसके बॉडी वेट और उसकी दिक्कत परेशानी को देखते हुए डॉक्टर इस दवा का डोज निर्धारित करके देते हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस दवा का क्या-क्या साइड, साइड इफ़ेक्ट होता है। जैसे कि अगर बच्चों को ये दवा आप ओवरडोज की मात्रा में देंगे तो बच्चों का लीवर डैमेज हो सकता है और बच्चों को बहुत ज़्यादा नींद आ सकता है, बच्चे को चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है और बच्चे को और भी साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो कभी भी आप ये दवा बच्चों में ओवरडोज की मात्रा कभी ना दें। अगर आपके बच्चे को कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें। उसके बाद में कोई इंजेक्शन, कोई दवा, कोई सिरप बच्चे को दें। कभी भी कोई भी सिरप आप अपने बच्चे को अपनी मर्जी से ना दें।